Groww se ipo kaise kharide? Hello दोस्तों, groww एप्लीकेशन में अगर आप भी ipo में इन्वेस्टिंग करना चाहते हो, कैसे करनी है, क्या प्रोसेस होती है, किन किन बातों का हमें ध्यान रखना है, सारी चीज़ों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं और ये जान लेते हैं ये ipo आखिर क्या होता है। ipo यानी दोस्तों initial public offering होता है। अब इसका मतलब क्या? अब आपको ये जो सारी कंपनीज दिख रही है दोस्तों, जोमेटो का अगर आपको पता होगा तो जोमेटो ने भी किसी समय एक ipo लेके आया था, उसके बाद ही वो आज एक स्टॉक बना हुआ है। यानी कि जिस भी कंपनी को स्टॉक मार्केट में ट्रेड करना है या लिस्ट करना है उसे अपना ipo लेकर आना पड़ता है, उसके बाद ही वो अपना जो शेयर है वो स्टॉक मार्केट में लिस्ट करवा सकती है। तो इसके लिए हमारे पास आईपीओ जो है वो आए दिन आते रहते हैं और अभी तो बुल मार्केट चल रहा है, इसलिए आईपीओस की जो नंबर्स है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं। तो इसमें हम ipo में कैसे इन्वेस्ट कर सकते हैं? तो ipo में इन्वेस्ट करने के लिए आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। स्टॉक्स वाले सेक्शन में आप हो, ये आप चेक कर लीजिए। स्टॉक्स वाले सेक्शन में एक प्रोडक्ट और टूल्स में आपको ipo का बटन देखने के लिए मिलेगा, उस पर आप क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद अभी फिलहाल के लिए एक ही ipo ओपन है और उसके सामने आपको अप्लाई का बटन मिल जाएगा। ये जो बाकी सारे आईपीओज आप देख पा रहे हो वो फिलहाल ओपन नहीं है। ओपन यानी कि क्या, कि अभी अगर आपको इन्वेस्ट करना है किसी भी ipo में तो ओपन वाले कैटेगरी में होना चाहिए, तभी आप उसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। नीचे आप देख सकते हो क्लोज्ड वाली है, यानी कि जो आईपीओस अभी क्लोज्ड हो चुके हैं वो वाले आईपीओस यहाँ पर आप देख सकते हो। अपकमिंग वाले सेक्शन यानी कि आने वाले समय में जो है इनकी बिडिंग स्टार्ट होने वाली है, क्या इनमें एप्लीकेशन आप शुरू कर सकते हो। जैसे ये वेस्टर्न कैरियर्स इंडिया जो है ये कंपनी का जो है थर्टीन सितंबर, यानी कि मैं ये जो वीडियो है वो ट्वेल्व सितंबर को अगर बना रहा हूँ तो कल से ये जो ipo है उसमें आप अप्लाई कर सकते हो। तो ये लिस्ट भी आप चेक कर सकते हो अगर आपको चाहिए तो। उसी के साथ साथ दोस्तों अगर आपने डिसाइड कर लिया है कि कौन से ipo में इन्वेस्ट करना है, फिलहाल मेरे पास एक ही ipo है तो मैं उस पर क्लिक कर देता हूँ। तो अप्लाई वाले बटन पर हम क्लिक करेंगे। अप्लाई वाले बटन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हो कि अप्लाई एज ये आपको एक ऑप्शन देखने के लिए मिलेगा। तो उस पर अगर मैं क्लिक कर दूंगा तो दो ऑप्शन आपको देखने के लिए मिलेंगे, एक होगा रेगुलर, एक होगा हाई नेट इंडिविजुअल यानी कि एच एन आई कैटेगरी भी जिसे हम बोलते हैं। अब दोनों में क्या फ़र्क है देखो दोस्तों, अगर एक लॉट जो अगर आप नॉर्मल कैटेगरी में या रेगुलर कैटेगरी वाले ipo में करते हो तो उसका प्राइस होता है लगभग चौदह से पंद्रह हज़ार के बीच में। तो एक लॉट आपको लगभग चौदह से पंद्रह हज़ार का पड़ेगा। आप अगर इस वाले ipo को भी देखोगे तो वो भी इसी चौदह से पंद्रह हज़ार के रेंज के बीच में रहेगा। पर अब चौदह से पंद्रह हज़ार के बीच में है और आपको अगर दस लॉट खरीदना है तो इसका अमाउंट हम कंसिडर कर लेते हैं कि डेढ़ लाख के आसपास जाएगा। पर अगर आपको बीस लॉट खरीदने हैं तो बीस लॉट जो है वो आप रेगुलर कैटेगरी के थ्रू नहीं खरीद सकते, क्योंकि रेगुलर कैटेगरी में जो है वो अपर लिमिट होती है दो लाख रुपए की, जो इन्होंने यहाँ पर लिख कर रखा है कि apply up to two lakh rupees. अगर दो लाख रुपए से ज़्यादा आपको इस IPO में लगाने हैं या इन्वेस्ट करने हैं तो फिर आपको ये जो है एच एन आई कैटेगरी के थ्रू करना पड़ेगा, यानी कि हाई नेटवर्थ इंडिविजुअल के कैटेगरी में करना पड़ेगा। उसकी मिनिमम रेंज है टू लाख रुपीस और मैक्सिमम रेंज है फाइव लाख रुपीस। तो पाँच लाख तक का आपको अगर पेमेंट करना है तो वो आप यूपीआई के मदद से भी कर सकते हो। उसके ऊपर अगर आपको करना है तो फिर आपको एसबा करना पड़ेगा। एसबा क्या होता है ये हम किसी और वीडियो में देखेंगे, फिलहाल हम यूपीआई में कैसे इन्वेस्ट करते हैं वो हम देखने वाले हैं। तो दो कैटेगरीज आपको देखने के लिए मिल जाएगी। इन दोनों के अलावा भी और कैटेगरीज होती है, मैं वो भी आपको बता देता हूँ। फिलहाल के लिए मैं डन पे क्लिक करके एक बार बैक बटन पे क्लिक कर देता हूँ और बजाज हाउसिंग फाइनेंस वाले IPO पे क्लिक कर देता हूँ। अब ये जो IPO था दोस्तों, उसमें आप देख सकते हो यहाँ पे अप्लाई एज रेगुलर था, अप्लाई एज एम्प्लॉय था, अप्लाई एज शेयर होल्डर था और फिर apply as high net worth individual था। तो ये जो दो कैटेगरीज है, अप्लाई एज एम्प्लॉय और अप्लाई एज शेयर होल्डर, ये दोनों कैटेगरीज कंपलसरी नहीं है कि हर एक IPO में आए ही। रेगुलर और एच एन आई आपको सारे आईपीओज में देखने के लिए मिल जाएगा, पर ये दो कैटेगरीज जो होती है वो हर किसी IPO में अपने को देखने को नहीं मिलती। अगर आप किसी कंपनी के एम्प्लॉय हो और उस IPO में आपको ये ऑप्शन देखने के लिए भी मिल जाता है तो आप एज अ एम्प्लॉय ये अप्लाई कर सकते हो। अगर आप एक शेयर होल्डर हो, जैसे ये बजाज ग्रुप का IPO था, तो अगर आपके पास बजाज फाइनेंस और बजाज फिनसर्व के शेयर होते तो आप apply as a share holder भी इस केस में कर सकते थे। ये सारे कैटेगरीज का अलग-अलग कोटा होता है, इसलिए अगर आप डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज से अप्लाई करते हो तो आपको IPO मिलने का जो प्रोबेबिलिटी है वो बढ़ जाता है। चलिए इसे मैं क्लोज कर देता हूँ और फिर से पीएनजी वाले IPO को ओपन कर लेता हूँ। यहाँ पे आने के बाद आप ऊपर की तरफ देख सकते हो, जैसे कि मैंने बताया था कि आपका मिनिमम एक लॉट का इन्वेस्टमेंट चौदह से पंद्रह हज़ार के बीच में होता है। यहाँ पर इसकी मिनिमम इन्वेस्टमेंट है चौदह हज़ार एक सौ छत्तीस रुपये, जिसमें आपको थर्टी वन शेयर्स मिलेंगे। IPO डिटेल्स आप देख सकते हो कि बिडिंग डेट्स क्या है। दस सितंबर को ये IPO ओपन होगा, ट्वेल्व सितंबर तक ये चलने वाला है। मिनिमम इन्वेस्टमेंट हम देख चुके हैं। प्राइस की रेंज क्या रहेगी, अब ये जो प्राइस रेंज होती है उसमें एक लोअर बैंड होता है जो कि कम प्राइस होती है सबसे, और एक अपर बैंड होता है जो कि सबसे ज़्यादा प्राइस होती है। तो फोर फिफ्टी सिक्स रुपीज़ से लेकर तो फोर एटी रुपीज़ के बीच में आप किसी भी प्राइस पर बीड लगा सकते हो। लॉट साइज आपको देखने के लिए मिलेगा नीचे। इशू साइज यानी कि कितना पैसा ये कंपनी रेस करना चाह रही है इस IPO की मदद से। अगर आपको इस कंपनी के IPO के बारे में डिटेल इंफॉर्मेशन पढ़नी है तो वो डॉक्यूमेंट आप पीडीएफ यहाँ से ओपन भी कर सकते हो। दो कैटेगरी सिमिलरली आपको देखने के लिए मिल जाएगी, रेगुलर और एचएनआई। उसके बाद कंपनी के बारे में आपको पढ़ना है तो आप अबाउट द कंपनी ओपन कर सकते हो। स्ट्रेंथ एंड रिस्क पढ़ना है आपको तो वो भी हम देख सकते हैं। आप ये चाहो तो एनालिसिस करने के लिए ये सारी चीज़ें पढ़ सकते हो। उसके बाद फाइनेंशियल्स का ऑप्शन भी हमें groww में देखने के लिए मिल जाता है। तो ये ग्राफिकल फॉर्म में है जो कि बहुत अच्छा है कि आप सीधा सीधा देख सकते हो कि ये कंपनी का प्रॉफिट बढ़ रहा है या नहीं, जो इस केस में बढ़ रहा है। ये रेवेन्यू है, सॉरी दोस्तों, प्रॉफिट अगर हम चेक करें तो प्रॉफिट भी अच्छा खासा बढ़ ही रहा है। और एसेट्स भी अगर हम देखें तो एसेट भी पिछले दो सालों में वो बढ़े ही है। तो ऐसा आप चाहो तो एनालाइज भी कर सकते हो। अगर आपको कुछ डाउट्स हैं तो यहाँ पर कुछ कॉमन क्वेश्चंस हैं, उनमें आप आंसर भी ढूंढ सकते हो। ये सारी चीज़ें एनालाइज करने के बाद अगर आपको लगता है कि किसी IPO में आपको इन्वेस्ट करना है तो आप अप्लाई फॉर IPO पर क्लिक कर सकते हो। उस पर मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि रेगुलर HNI employ वगैरह आप वो यहाँ से चूज़ कर सकते हो। इसी के साथ साथ शेयर्स लॉट लिखा हुआ है कि 31 का एक लॉट है, तो अगर आपको दो लॉट लेने हैं तो क्वांटिटी आपको यहाँ पर 62 करनी पड़ेगी। तो आपको सिंपली एक बार प्लस पे क्लिक करना है तो ये 62 पे चले जाएगा, और एक बार अगर मैं प्लस पे क्लिक करूंगा तो ये 93 पर सेट हो जाएगा। तो इसके बीच में कि आप कोई भी क्वांटिटी यहाँ पर बाय डिफॉल्ट डाल ही नहीं सकते। अगर मुझे 92 चाहिए तो मैं वो नहीं डाल सकता। तो इसे मैं फिर से एक पर सेट कर देता हूँ, एक लॉट पर, तो ये 31 पे आ गया है। Bidding price at cut off price अगर आप रखोगे तो कट ऑफ प्राइस यानी कि दोस्तों कि जिस भी प्राइस पे ये जो शेयर्स है वो अलर्ट होंगे उस प्राइस पर आपको ये चाहिए। इसका मतलब होता है कि आप कट ऑफ प्राइस वाले ऑप्शन को एनेबल कर दो। अगर आपको किसी स्पेसिफिक प्राइस पे बिड लगानी है तो आप इसे अनसेलेक्ट करो और यहाँ पे आपकी वैल्यू एंटर कर दो। जैसे मैं अगर 479 यहाँ पे कर देता हूँ तो मैं वो कर सकता हूँ। प्राइस रेंज पीछे, पिछले पेज पे आपने को देखने के लिए मिल जाएगी, तो वहाँ से आप प्राइस रेंज भी चेक कर सकते हो। इसी के साथ साथ अगर आपको मल्टीपल बिड्स लगानी है तो ऐड बिड का भी ऊपर बटन देखने के लिए मिल जाता है। उस पर मैं एक बार अगर क्लिक कर दूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो एक बिड, दो बिड, तो आप ऐसे मल्टीपल बिड्स भी लगा सकते हो, जिससे आपका प्रोबेबिलिटी बढ़ सकता है। अगर आपको अलग-अलग प्राइजेस पे बिड लगानी है तो आप अलग-अलग प्राइजेस पे बिड लगाने के लिए ये ऑप्शन का यूज़ कर सकते हो। मैं फिलहाल के लिए इसे कैंसिल कर देता हूँ। और अब जो है हमें यहाँ पर जो हमारा पेमेंट का मेथड है वो सेलेक्ट करना है। मेरा ये जो अकाउंट है groww का वो ऑलरेडी मैंने गूगल पे के साथ लिंक करके रखा है। अगर आपने नहीं किया तो आप इस ऑप्शन पे क्लिक कर दो। क्लिक करने के बाद आपका जो UPI ID है वो आप यहाँ पर डाल सकते हो। तो UPI ID से भी आप पेमेंट कर सकते हो, ऐसा कुछ आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो पेमेंट आईडी आपको यहाँ पर एंटर करके उसे वेरीफाई कर लेना है और उसके बाद डन, डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। डन वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद नीचे की तरफ आपको अमाउंट देखने के लिए मिल जाएगी कि कितना अमाउंट आप पे करने वाले हो इस IPO में आपको इन्वेस्ट करना है। तो उसके बाद हम अप्लाई वाले बटन पर क्लिक कर देंगे और आपका जो है IPO रिक्वेस्ट हो चुका है। अब इसके बाद मैं आपको मेरी मोबाइल वाली स्क्रीन बताने वाला हूँ, जहाँ पर मैं मेरा गूगल पे का जो ऑटो पे का जो फंक्शन है वो कैसे पे करने वाला हूँ वो आपको मैं बताऊंगा। इसी के साथ साथ आपको थोड़ा वेट भी करना पड़ सकता है, यानी कि ज़रूरी नहीं है कि पाँच मिनट के अंदर अंदर आपको रिक्वेस्ट आ जाए, कभी-कभी दस मिनट लगते हैं, कभी-कभी दो से तीन घंटे भी लगते हैं। तो आपको जो है वो मैसेज आने का वेट करना पड़ेगा। आपको मैसेज आ जाएगा groww की तरफ से और उसके बाद जो है आप आपका फ़ोन पे, गूगल पे, जिस भी एप्लीकेशन का आपने यूपीआई आईडी डाला है वो ऐप आप ओपन कर लो। ऐप ओपन करते ही आपके सामने रिक्वेस्ट आ जाएगी और अगर नहीं आती तो आप ऑटो पे वाला सेक्शन ढूंढ लीजिए, ऑटो पे वाले सेक्शन में आपको वो देखने के लिए मिल जाएगा। तो चलिए मैं आपको मेरा दूसरे वाला स्क्रीन बता देता हूँ। पेमेंट कंप्लीट करने के बाद आपको ये डन वाले बटन पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप देख सकते हो अप्रूव रिक्वेस्ट यहाँ पर आपने भेज दी थी। अगर आपको नहीं पता कि कैसे अप्रूव करना है तो उन, उन्होंने भी यहाँ पे एक प्रोसेस बताई है, आप चाहो तो उधर क्लिक कर सकते हो।
यूपीआई रिक्वेस्ट जैसे ही आप अप्रूव कर लोगे, यहाँ पे वो थोड़ी देर से अपडेट हो जाएगा। अपडेट होने के बाद आप देख सकते हो कि आज ट्वेल्थ है तो ट्वेल्थ को मैंने अप्लाई किया है, यूपीआई रिक्वेस्ट सेंड हो गई है। और उसके बाद अगर आपका जो एप्लीकेशन है वो प्लेस हो जाता है सक्सेसफुली तो ये भी जो है वो ग्रीन में कन्वर्ट हो जाएगा और राइट टिक यहाँ पर आ जाएगा। IPO का अलॉटमेंट स्टेटस आप यहाँ से चेक कर सकते हो। अगर आपको अलॉटमेंट हो जाती है तो जो पैसा आपने पे किया है वो फिलहाल आपके अकाउंट से ब्लॉक होता है, डिडक्ट नहीं होता। यानी कि वो पैसा है वो सिर्फ उन्होंने रिजर्व करके रखा है आपके IPO के लिए, वो पैसा अभी आपके बैंक के अकाउंट से डिडक्ट नहीं हुआ है। अगर आपको IPO का अलॉटमेंट हो जाती है तो ये जो ब्लॉक वाला पैसा है फिर वो डिडक्ट हो जाता है और आपको उसके बदले में आपके डीमैट में शेयर्स मिल जाते हैं। अगर आपको IPO अलॉटमेंट नहीं होती तो उस केस में आपका ये जो ब्लॉक्ड अमाउंट है वो चार वर्किंग डेज के अंदर अंदर आपके बैंक अकाउंट में फिर से अनब्लॉक हो जाएगा। और अगर आपको अलॉटमेंट हो जाती है तो वो आप चेक कर सकते हो आपके होल्डिंग्स वाले सेक्शन में। बैक करके आपको ये होल्डिंग्स वाला सेक्शन यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगा। वो जो शेयर्स होंगे जो आपको अलॉट हुए हैं वो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। तो दोस्तों इतना ही सिंपल प्रोसेस होता है अगर आपको groww एप्लीकेशन में IPO अप्लाई करना है या खरीदना हो तो। आशा करता हूँ कि आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। कोई भी डाउट अगर आपको है तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे ज़रूर पूछ सकते हैं। वीडियो कैसा लगा, अच्छा लगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।